जारे बच्चों, आज हम करेंगे डिरेक्ट ट्रीट ओफ एजुकेशन की हिंदी की कारे पत्र का ये है कक्षा दीन के बच्चों के लिए 21 सारिक की क्रम संक्या है 137, विध्यार्ती यहां अपना नाम और यहां आपने सिक्षक वसिक्षका का नाम लिखेंगे सार्थक व निरर्थक शब्द बच्चों, आपने पाठ टिप्टिपुआ पढ़ा, मजेदार लगाना अब आप सरा पाठ में दादी द्वारा कहे गए, इस वाके पर ध्यान दीजिए न शेर्वा के डर, न बगवा के डर, दर कर डर, टिप्टिपुआ के डर पाठ में बार बार टिप्टिपुआ शब्द आया है, क्या आप जानते हैं कि टिप्टिपुआ शब्द का कोई अर्थ नहीं है यह तो बारिश के पानी के टपकने की आवास टप टप है कुछ शब्द ऐसे होते हैं जिनका कोई अर्थ होता है और कुछ शब्द ऐसे होते हैं जिनका कोई अर्थ ही नहीं होता अर्थ के आधार पर शब्द दो प्रकार के होते हैं सार्थक शब्द और निरर्थक शब्द सार्थक शब्द ऐसे ये शब्द जिनका अर्थ होता है सार्थक शब्द कहलाते हैं जैसे किताब, दिवार, बगीचा, शेर, आदी निरर्थक शब्द वो शब्द हैं जिनका कोई अर्थ नहीं है और ये अधिकतर सार्थक शब्दों के साथ प्रेयोग होते हैं निरर्थक शब्द कहलाते हैं जैसे खटर पटर इनका कोई अर्थ नहीं है पानी वानी रोटी शोटी कपड़े वपड़े आदी नीचे लिखे गए अब देखो आपको बोल ये देखो ये सारे निरर्थक है क्योंकि इनका कोई अर्थ नहीं है लेकिन ये किसके साथ इस्तमाल हो रहे हैं सार्थक शब्दों के साथ जैसे देखो पानी का अर्थ है लेकिन वानी का नहीं है रोटी का है लेकिन शोटी का नहीं है कपड़े का अर्थ है पर वपड़े का कोई अर्थ नहीं है तो ये सार्थक शब्दों के साथ इस्तमाल होते हैं लेकिन इनका अपना कोई अर्थ नहीं होता नीचे लिखे वाक्यों में से निरर्थक शब्द चातिये और सामने दी गई खाली जगह में लिखिये आप चाय शाय पी कर जाना तो निरर्थक शब्द है चाय शाय मैं इन्हें underline मैं इनमें रेखा की चरी हूँ आप इन्हें यहां लिखेंगे चाय शाय जो है वो निरर्थक शब्द है तो उसे यहां पे लिख लीजेगा चाय शाय ठीक है इसी तरीके से अगला चाय शाय इसी तरीके से अगला है हमें नहीं खेलना वेलना तो खेलना वेलना आपका निरर्थक शब्द है पहले वाले में चाय शाय है अगला आलतू फालतू बात ना किया करो तो इसमें आलतू फालतू निरर्थक शब्द है अगला कोई बहाना वहाना नहीं चलेगा तो बहाना वहाना निरर्थक शब्द है इसी प्रकार अगला देख लेते हैं आपका अगला है आईए चित्र पहचानकर उल्टे पुल्टे वर्णों से सार्थक शब्द बनाते हैं तो ये उल्टे पुल्टे शब्दों का हमें सार्थक शब्द बनाना है जिनका कोई अर्थ हो तो पहला है ये चित्र बारिश का हम लिखेंगे बारिश अगला ये है बाग घ अगला है समोसा समोसा अगला इस पाठ में टिप टिप वा कौन था क्या वह सच मुझ भयानक था तो बच्चों टिप टिप वा जोपड़ी से टपकता हुआ वर्शा का पानी है क्या वह भयानक था नहीं वह भयानक नहीं था क्योंकि यही प्राशन है कि इस पाठ में टिप टिप वा कौन था तो टिप टिप वा जोपड़ी से टपकता हुआ वर्शा का पानी है प्राशन है क्या वह भयानक था नहीं वह भयानक नहीं था अगला प्राशन है क्या आपको वर्शा रितु अच्छी लगती है ? तो अगर आपको वर्षा रितु पसंद है रेनी सीजन तो क्यूं पसंद है आप यहां लिखेंगे और अगर नहीं पसंद है तो वो हम यहां लिखेंगे तो जिनहीं वर्षा रितु अच्छी लगती है उनके लिए ये उत्तर है देखें क्योंकि वर्षा रितु में मोर नाचते हैं मोर नाचते हैं इसलिए अच्छा लगता है चारू तरफ हर्याली फैल जाती है इसलिए अच्छा लगता है ठंडी हवा चलती है इसलिए अच्छा लगता है और कुछ लोगों को भीगना पसंद होता है इसलिए अच्छा लगता है और कांगर्स की कस्ती बना सकते हैं अब वर्शारितु जिन्हें अच्छी नहीं लगती क्यूं क्यूंकि खीचर हो जाता है कीचड हो जाता है और जो दूसरे अंसर है वो यहां लिखे हैं क्या हो जाता है पानी भर जाता है हर जगा जिसकी वज़े से बीमारिया अलग-अलग रोग होने लगते हैं बारिश की कारण टाइफवॉस, मलेरिया तो बीमारिया होती है मच्छर उत्पन हो जाते हैं इतना पानी भर जाता है कि मच्छर हो जाते हैं और आप कहीं घूमने नहीं जा सकते तो ये चार उत्तर हैं आप कोई भी तीन लिख लीजिए अगला है बच्चों जरा सोचकर बताईए कि यदि आपके घर कुछ दिन पानी नहीं आए तो आपको और आपके परिवार को बाकी सदस्यों को कौन-कौन से कारे करने में परिशानी होगी अगर हमारे घर कुछ दिन पानी नहीं आएगा तो हमें खाना बनाने, कपड़े दोने, नहाने साफ सफाई आदी करने में परिशानी होगी बच्चों अगर आपने अभी भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है कर लीजिए ताकि आने वाली वोकशीट आपकी मिस ना हो और इस सुत्र को त्यान से देख ले कि अगर हमारे घर कुछ दिन पानी नहीं आएगा तो हमें खाना बनाने कपड़े दोने नहाने साफ सफाई आदी करने में परिशानी होगी और ममी पापा के लिए सुझाव बच्चों को बताएं कि वर्शा का जल हमारे लिए कितना महत्वपूर है और हमें इसका संचय कैसे करना चाहिए और कोविट से बचने के लिए हाथो को नियमित रूप से दोते रहिए चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले बाई बच्चों